साथियों, आज हम लोग तीन टॉपिक पर बात करेंगे। पहला टॉपिक होगा, यदि हमारा देश इंडिया, यदि हम लोग इंडिया में रहते हैं, यदि हम लोग इंडिया का देश यदि लॉकडाउन नहीं किया होता वक्त से पहले तो हमारे देश की हालत क्या होती, इंडिया की स्थिति अभी कितने नंबर में है ये बीमारी को रोकने में, और हमारा जो दिल्ली की दिल्ली का एयरपोर्ट है वो कब स्टार्ट होने वाला है, इस वीडियो में आपको सारा कुछ जानकारी देने वाला हूँ। तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा ये वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। दोस्तों चलिए हम पहले बात कर लेते हैं हम लोग इंडिया का जो स्थिति अभी कैसे है स्थिति है और हम लोग के यदि लॉकडाउन नहीं होता तो क्या होता। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है हमारी दुनिया में पूरे दो सौ से ज़्यादा अभी देश है। तो आपको बता दूं दोस्तों, इंडिया हमारे तीन नंबर पर आ रहा है। ये बीमारी को रोकने की स्थिति में ये दुनिया का दुनिया में टॉप थ्री में इंडिया आ रहा है। आपको मैं सारा सबूत के साथ देखो दिखा रहा हूँ, जैसे कि दोस्तों आप अखबार में देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट है ये। तो पहले नंबर पे है दोस्तों रोकने में जो सक्षम है वो है रसिया, दूसरे में टर्की और तीसरे में दोस्तों इंडिया है, जो हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी गर्व की बात है। जो हमारा इतना बड़ा देश होते हुए एक सौ तीस अरब की जो एक सौ तीस करोड़ की आबादी होते हुए भी हमारा देश तीन नंबर पर आता है। ये दोस्तों इसलिए हो सका जो हमारे देश के जो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, उन्होंने बहुत ही बड़ा कदम उठाया, बहुत ही सख्त कदम उठाया, जिसके कारण हमारे हम लोगों की जान बची और हम लोग इस स्थान पर भी पहुँच चुके हैं। दोस्तों अगली जो खबर दोस्तों अगली जो दोस्तों वो है कि यदि हम लोग का देश यदि लॉकडाउन नहीं होता तो मार्च से पहले लॉकडाउन मार्च में लॉकडाउन नहीं किया जाता तो हमारे देश की स्थिति क्या होती। दोस्तों एक सर्वे के अनुसार दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये हमारे देश में यदि लॉकडाउन अभी नहीं किया जाता मार्च में तो हमारे देश में करीब करीब पच्चीस लाख पच्चीस लाख लोगों से ज़्यादा मौत हो चुकी होती जून आते आते। तो दोस्तों आप सोच सकते हैं कि हमारे देश की हालत क्या होती, पच्चीस लाख लोग अभी मारे जा चुके होते, जून आते आते पच्चीस लाख लोग मर चुके होते। तो दोस्तों ये काफ़ी बुरी खबर है, क्योंकि अच्छा हुआ हमारे देश में लॉकडाउन कर दिया गया। तो अभी इंडिया की स्थिति की बात करें दोस्तों, टोटल संख्या अभी संक्रमित लोगों की है छब्बीस हज़ार दो सौ तिरासी है, जिनमें से डेथ हो चुकी है आठ सौ पच्चीस लोगों की और रिकवरी दोस्तों रिकवर कर चुका है पाँच हज़ार नौ सौ उनचालीस लोग रिकवर कर चुका है। तो दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी खबर है। अगली दोस्तों जो खबर है वो है दिल्ली एयरपोर्ट को लेकर। तो आपको दोस्तों साथियों बता दूं, जैसे कि दोस्तों आप वीडियो पे देख रहे हैं, दिल्ली एयरपोर्ट लॉकडाउन के तीन मई के बाद, मतलब चार मई से या पाँच मई से दिल्ली एयरपोर्ट को खोलने की तैयारी की जा रही है। जैसा कि दोस्तों आप अखबार में देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, आज का अखबार है। तो ये चार या पाँच मई से दिल्ली एयरपोर्ट को खोलने की तैयारी की जा रही है, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे भाई लोग हमारे देश में जो बाहर फंसे हुए हैं उसके लिए यार बहुत सारे लोग जो जो इंडिया के थे जो बाहर मर चुके हैं, उनके पार्थिव उनके उनको शरीर को लाने के लिए एयरपोर्ट एयरपोर्ट को स्टार्ट किया जा रहा है। उनमें से कुछ नियम कानून बनाए जाएंगे, जिसमें आपको बता दूँ सफाई के लिए पाँच सौ कर्मचारी को रखा जाएगा जो हर दिन छः लाख आठ हज़ार वर्ग किलोमीटर को सफाई करेंगे। जैसे कि दोस्तों आप अखबार में देख सकते हैं, सारा कुछ इसमें लिखा हुआ है और क्या क्या नियमों को पालन करना पड़ेगा, ये चीज़ ये कुछ सारा कुछ गवर्नमेंट ने बता दिया है कि ये सब नियमों का पालन करना पड़ेगा। <clears throat> मास्क वगैरह पहनना कंपलसरी होगा, सोशल डिस्टेंसिंग का उपयोग मानना कंपलसरी होगा, हाथ में हमें ग्लव पहनना ये भी कंपलसरी होगा और कुछ नियम कानून भी ऐसे बनाए जाएंगे जो वहाँ पे जाने के बाद मालूम चलेगा और जो भी नियम कानून होंगे सारा कुछ आगे बता दिया जाएगा। तो दोस्तों आप उम्मीद रखिए कि चार या पाँच मई से दिल्ली एयरपोर्ट स्टार्ट होने वाला है। तो जहाँ भी लोग आप फंसे हुए आपकी उम्मीद थोड़ी बढ़ेगी कि आप इंडिया घर वापस आज आ पाएंगे या फिर इंडिया में जो लोग फंसे हुए हैं वो अपने मुल्क वापस जा पाएंगे। तो दोस्तों ये कुछ खबर थी तो मैंने सोचा आप तक शेयर करूं। आपको वीडियो कैसी लगी हमें Comment करके जरूर बताएं और यदि आपको कुछ पूछना है तो आप Comment करके पूछ सकते हैं, कोशिश करूंगा सबके रिप्लाई देने का। तो मिलते साथी उसी तरह के नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।